वो तो कह रहे हैं सारे हिंदू हैं, सारे जो है सब लोग हिंदू हैं, हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं।
तो हिंदू हैं तो अपना घर का बेटी दीजिए ना हमको, हिंदू एकता का परिचय दीजिए ना। हिंदू है ना तो एकता का परिचय दीजिए। हाँ, ये चीज़ हम भी सुन रहे हैं कि बाबा का जो बहन की शादी हुई है वो मुस्लिम से हुई है। अब बाबा जो हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं।
तो आपको
उसूलों पर बात आए तो अपने आप के खिलाफ लड़ो, और अगर अम्बेडकर वाद पे बात आए तो अपने बाप के खिलाफ लड़ो। कि नाम के आगे खान तो तुम्हारा आतंकवादी पूरा खानदान।
हिंदू लड़कियां हैं वो मुस्लिम लड़कों के जाल में फंसने की प्रयास न करे, वो फंसाता है मुस्लिम।
तो अपनी बहन को किस लिए भेज दिए? अगर वो अपनी बहन को भेजे हैं मुसलमान के घर में शादी करके, तो वो उनसे पूछना चाहिए ना भाई। धर्म के नाम पे वही लोग लड़ेंगे जिनका धर्म से धंधा चल रहा है। हो जाएंगे।
बाबा ज्ञानी है, रावण से बात कर लेते हैं, क्या बात करते हैं आप? वो
घंटा है बाबा, रावण से बात करता है तो कहीं सीता का हरण में भी हाथ तो नहीं था बाबा का। कि इनका गैंग चलता है बजरंग दल, वो बजरंग दल नहीं दंगा दल। एक बाबा को जानते हैं, वो हमारे बाबा साहेब हैं भीमराव अंबेडकर। बाकी ये सारे पखंडी हैं, धर्म के नाम पे समाज में दंगा फैलाना चाहते हैं।
हम्म।
बाबा बाबा है इनके, एक और योगी बाबा हैं, वो एक बार बता देते कि हनुमान जी जो हैं वो दलित हैं।
पंडित dhirendrakrisnsastri 4 दिवसीय यात्रा पर हैं, bihar में वो आ रहे हैं और प्रवचन देंगे। और वहीं bihar के कई नेता इनका विरोध भी कर रहे हैं और कुछ लोग समर्थन भी कर रहे हैं। विरोध इसलिए कर रहे हैं कि बाबा हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं और हिंदू राष्ट्र के विषय में लगातार बोलते रहे हैं। और इन्हीं सब मसलों पर बात करेंगे। हमारे साथ में समीर पासवान है, सोशल एक्टिविस्ट हैं। बाबा के दरबार में पासवान जाएंगे क्या पर्चा निकलवाने?
देखिए, पासवान तो ब्राह्मणों के द्वारा बनाई हुई थोपी हुई जाति है, लेकिन इस देश का मूल निवासियों से मेरा आग्रह है कि इन पाखंडियों के चक्कर में मत पड़ना। और इस देश का मूल निवासी S T S C O B C है, कन्वर्टेड माइनॉरिटी है, ठीक है। और देखिए, ये जो बाबा है ये ढोंगी है,
ढोंगी कैसे है, कैसे?
बिल्कुल है। आप किसी का फेसबुक के हिस्ट्री से बता रहे हैं, प-, पर्चा निकाल के धूर्त बनाने का काम कर रहे हैं लोगों को। ये देखिए, ये पर्चा जो निकाल रहे हैं, हमारा पर्चा निकाल के बताइएगा बाबा, आए हम दबा-, दरबार में आपके, बताइएगा, आप बोलिए, हम पहुंचेंगे आपके दरबार में, आप बताइए कि मेरा भविष्य क्या है और मेरा पास्ट क्या था। अगर आप में वाकई में शक्ति है तो ये बताएं ना। ये तो देखिए, ये जो बाबा बाबा है, इनके एक और योगी बाबा हैं, वो एक बार बता दिए थे कि हनुमान जी जो हैं वो दलित हैं, एक बार बता दिए थे।
हम्म हम्म हम्म
तो भैया हम तो, हम तो ओरिजिनल हनुमान हो गए आपके योगी बाबा के अनुसार।
हम्म।
और दूसरा, दूसरा हनुमान आपके bihar में एक घूम ही रहे हैं, chirag paswan,
तो वो तो मोदी के हनुमान है, वो बाबा का हनुमान थोड़ी है।
हनुमान है ना, बात हनुमान की हुई ना, वो बा-, किसके हनुमान है उसकी नहीं।
बाबा के हनुमान है ना। हाँ हाँ। हनुमान बनने में दिक्कत क्या है?
देखिए, बात ये ऐसा है ना कि हम लोग सिर्फ एक बाबा को जानते हैं, वो हमारे बाबा साहेब हैं भीमराव अंबेडकर।
हम्म
बाकी ये सारे पखंडी हैं, धर्म के नाम पे समाज में दंगा फैलाना चाहते हैं।
हम्म।
देखिए, एक इनका गैंग चलता है बजरंग दल, वो बजरंग दल नहीं दंगा दल।
उसका नाम जो है दंगा दल है।
बजरंग बली से उनका संबंध है, बजरंग दल का।
देखिए बजरंग बली से संबंध है तो अभी देश का आपका बजरंग पुनिया जो है पहलवान, वो भी बजरंग बली है, तो उनको भी मानिए ना भाई कि वो भी बजरंग बली है।
हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा, अच्छा समीर जी ये बात बताइए, बाबा साहब अंबेडकर की आप बात कर रहे हैं, हमारे देश में संवैधानिक व्यवस्था है कि आप कहीं भी जा सकते हैं, किसी भी राज्य में स्वतंत्र हैं।
बिल्कुल जा सकते हैं।
अगर बाबा जी आ जाते हैं धीरेन्द्र कृष्ण, dhirendrakrisnsastri patna, तो क्या दिक्कत हो जाएगा? और वो बाबा साहब अंबेडकर के जयंती पर बधाई दिए थे मूल निवासियों को,
देखिए बाबा साहेब के अंबेडकर जयंती तो अब हर लोग मना रहे हैं,
धीरेन्द्र, dhirendrakrisnsastri भी मना रहे हैं।
बिल्कुल मनाएंगे भाई, नहीं मनाएंगे तो उनका रोजी रोटी नहीं चलने वाला है। अब आज कैसे वो मोहन भागवत जी आ गए कि ये बोले कि जाति जो है पंडितों ने बनाई है।
तो पंडितों का मतलब ये थोड़ी हो गया, पंडितों, पंडितों का मतलब ये थोड़ी हो गया ब्राह्मणों ने बनाई है,
इतने दिन से क्यों नहीं बता रहे थे, क्यों लोगों को मूर्ख बनाने का काम करते थे कि जाति, तो और किसने बनाया? पंडित कौन है?
पंडितों पढ़े लिखे लोग ने बनाया, उनका कहने का मतलब।
पंडित कौन पढ़ा लिखा लोग था उसके समय में? कौन था पढ़ा लिखा? कौन था पढ़ा लिखा? बाबा साहेब को तो पढ़ने नहीं दिया जाता था इन लोगों के द्वारा, शोषण किया जाता था, गेट के बाहर बैठा दिया जाता था क्योंकि वो अछूत समाज से आता था। ये खुद, खुद को मौका मिला तो ये खुद को सर्वश्रेष्ठ बना लिए और हमें अछूत बना दिए, हमें शूद्र बना दिए, हमें नीच बना दिए।
वो तो कह रहे हैं सारे हिंदू हैं, सारे जो है सब लोग हिंदू हैं, हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं।
तो हि-, हिंदू हैं तो अपना घर का बेटी दीजिए ना हमको, हिंदू एकता का परिचय दीजिए ना। हिंदू है ना तो एकता का परिचय दीजिए।
तो बाबा जी तो अपना बेटी का शादी, बहन का शादी कर दी है मुस्लिम से, तो वो कैसे देंगे बताइए?
हाँ, ये चीज़ हम भी सुन रहे हैं कि बाबा का जो बहन की शादी हुई है वो मुस्लिम से हुई है और बाबा जो हिंदू राष्ट्र की मांग कर रहे हैं, और लेकिन बाबा अपनी बेटियों को या बहनों को दलित के घर में, शूद्र के घर में, ओबीसी के घर में नहीं भेजेंगे।
तो आपको वो तो कह रहे हैं कि कोई भी जो, अ, हिंदू लड़कियां हैं वो मुस्लिम लड़कों के जाल में फंसने की प्रयास न करे, वो ब-, फंसाता है मुस्लिम।
तो अपनी बहन को किस लिए भेज दिए? अगर वो अपनी बहन को भेजे हैं मुसलमान के घर में शादी करके, तो वो उनसे पूछना चाहिए ना भाई, समाज के लिए तो सोचना चाहिए था, नहीं भेजना चाहिए था। जब आप खुले मन से कह रहे हैं मुसलमान का विरोध कर रहे हैं इस देश में, तो मतलब जिसका नाम है खान वो उसका आतंकवादी पूरा खानदान। ये तो आप लोग हमेशा शुरू से नीति चल रहे हैं ना कि नाम के आगे खान तो तुम्हारा आतंकवादी पूरा खानदान। ये चीज़ नहीं होना चाहिए। समाज में अगर रहना है तो एकजुटता के साथ रहिए, भाईचारा के साथ रहिए, सम्मानता का प्रतीक दीजिए।
सुन लीजिए, सुनिए, सुनिए ना, सुनिए ना, सुनिए, सुनिए ना, एक, एक बात, एक बात बात, बात।
ऊंच नीच bababagesvar धाम के सुनिए, देखिए जो धीरेन्द्र शास्त्री जो लगाता है अपना जो मंडप लगाता है, वो खुद राजा के तरह बैठ जाता है ऊपर, और जितना लोग आता है भिखारी के जैसा नीचे बैठा के पर्चा खुलवाता है।
हम्म।
ये छुआछूत, ये भेदभाव क्यों? एक मैंने एक उसका वीडियो देखा था, ना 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 ना, ना छूना, शूद्र आदमी, हम छूत हो जाएंगे।
अरे भाई बाबा ज्ञानी है, रावण से बात कर लेते हैं, क्या बात करते हैं आप? और
घंटा है बाबा, रावण से बात करता है तो कहीं सीता का हरण में भी हाथ तो नहीं था बाबा का? हाँ, बाबा अगर कहते हैं कि हम रावण से बात करते हैं तो कहीं ना कहीं सवाल इन पे भी उठेगा। बाबा इतना ज्ञानी तो बताए ना कि देश में पुलवामा हमला हुआ है, चौवालीस जवान, जवान शहीद हुए, उसको किसने करवाया है?
बताएं,
हम्म।
क्यों नहीं बता रहे हैं? तो देखिए, इस देश में अभी ऐसा चल रहा हुआ है कि जो सच व्यक्ति बोलने वाला है उसको कहीं भी डाल दिया जा रहा है, उसको बोलने नहीं दिया जा रहा है।
दलितों सम, दलित समुदाय, समुदाय के लिए क्या संदेश है बाबा dhirendrakrisnsastri के दरबार में?
देखिए, दलितों के लिए सिर्फ इतना है कि आपके बाबा सिर्फ एक हैं, वो बाबा साहेब है, उनको पढ़िए, उनकी विचारधारा को फॉलो कीजिए, क्योंकि उनको भी पढ़िएगा तो आपको अपने अधिकार के लिए लड़िएगा। देखिए, धर्म के नाम पे वही लोग लड़ेंगे जिनका धर्म से धंधा चल रहा है। हमें संविधान से सब कुछ मिल रहा है तो हम संविधान के लिए लड़ेंगे।
धर्म को कैसे धंधा कर रहे हैं आप? धर्म आस्था का विषय।
बिल्कुल देखिए, आस्था नहीं है, धर्म एक धंधा है, क्लियरली है धर्म। और यही नहीं कि सिर्फ हिंदू धर्म, मैं पूरे धर्म को कहता हूँ धर्म एक धंधा है, नॉट एक हिंदू, जो इनका हिंदू धर्म बनाया हुआ है।
हम्म।
क्योंकि ये और हिंदू धर्म भी नहीं है, धर्म जो है वो ब्राह्मण है, ये ब्राह्मण राष्ट्र का चाल है हिंदू राष्ट्र के जरिए।
हम्म।
भाई, न्यायालय में पूरा हंड्रेड परसेंट आपका रिजर्वेशन, मंदिर में आपका रिजर्वेशन, न्यूज़ में आपका रिजर्वेशन, कार्यपालिका में सत्तर परसेंट आपका, नौकरी में इक्यावन परसेंट आपका, तो हम कहाँ हैं भाई? देश का नब्बे परसेंट आबादी, हम कहाँ हैं? हम अपने अधिकार के लिए लड़ते हैं तो, तो बस आपको गुमराह करने के लिए तैयार हो जाते कि आप हिंदू हैं, आप मत लड़िए।
हम्म।
तो साला तुम लोग बजरंग दल का झंडा ढोने के लिए पैदा हुए हो कि इस देश का शासक हो? जब इस देश का शासक हो तो इस शासक बनने के लिए तैयारी करो ना कि कैसे हमें बनना है। तो तुम तलवार ले लेते हो और घुस जाते हो जय श्री राम मस्जिद में। मस्जिद में घुसने के लिए पैदा हुए हो तुम। मंदिर में जाओ, और ज़्यादा से ज़्यादा मंदिर में जाने के मतलब एक है कि मंदिर में का डायरेक्शन है, मंदिर में जो लोग जाते हैं, मस्जिद के जगह मंदिर की जगह मस्जिद में। तो ये सब छोड़ दो बाबू, खास करके S T S C O B C समाज जिसका रोजी रोटी चलता है वो लड़े ना भाई, वो बचाए। तुम्हारी लड़ाई शिक्षा की होनी चाहिए, तुम्हारी लड़ाई स्वास्थ्य की होनी चाहिए, तुम्हारी लड़ाई बेरोजगारी की होनी चाहिए। तो bihar में वर्तमान में सरकार है राष्ट्रीय जनता दल की, आप उसके खिलाफ भी आगाज करिए, क्योंकि हमको नौकरी दीजिए। आप इसकी लड़ाई लड़िए तो आप धर्म के नाम पे लड़ाई लड़ते हैं भाई। याद कर लो गोधरा वाला कांड जिसमें अशोक मोची घुसा था, मस्जिद वहाँ जाके दंगा किया था, आज भी जूते सी रहा है। तो उस चीज़ को तुम्हें समझने की ज़रूरत है। अशोक मोची नहीं बनना है तुमको, जूता नहीं सीते रहना है तुम्हें, ये गाय नहीं धोते रहना, सब्जी उगाते नहीं रहना, कपड़ा धोते नहीं रहना है, सुअर चराते नहीं रहना, तुम्हें समाज में आगे जाना है। हम लोग बात कर रहे हैं जो भी नीचे तबका में लोग छूटे हैं हमारे समाज के, उनको एक बराबर कैसे लाया जाए, उनको कैसे हर जगह पे वो बैठे अपने आवाज़ अपनी लड़ाई। देखिए, बाबा साहब ने तो हमेशा कहा है ना कि गुलामों को, को गुलामी का एहसास करा दो, वो अपनी आज़ादी की लड़ाई खुद लड़ लेंगे। तो हम इन गुलामों को करवाने का काम कर रहे हैं कि तुम अपनी आज़ादी की लड़ाई खुद लड़ो। और सुन लो, उसूलों पर बात आए तो अपने आप के खिलाफ लड़ो, और अगर अम्बेडकरवाद पे बात आए तो अपने बाप के खिलाफ लड़ो। इस बात को समझ लो।
चलिए चलिए, तो इन्होंने बहुत अच्छा उदाहरण दिया कि गोधरा कांड में जो अशोक मोची का हाल हुआ था, हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र के लिए लड़ रहा था, हिंदुत्व के लिए लड़ रहा था, अशोक मोची पोस्टर बॉय था 2002 गोधरा कांड में, और आज उनकी स्थिति यह है कि वो जूता सी रहे हैं और उनका जो पारिवारिक स्थिति है खराब हो गया। हालांकि अब उन्होंने कह दिया कि हम अब हिंदुत्व की लड़ाई नहीं लड़ेंगे, हमारा समाज हिंदुत्व की लड़ाई नहीं लड़ेगा, अब हम बौद्ध धर्म अपनाएंगे। बहरहाल हमारे साथ में समीर पासवान थे, कितनी सहमत है इनकी बातों से, प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। बने रहे JOHAR HIND के साथ। जय भीम, जय भारत।